Hello friends, welcome to Pick Up Maths. My name is Arushi Chatnani और मैं आपके लिए maths को बनाने आई हूँ इजी। तो देखते हैं इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। इस वीडियो में हम squares and square roots chapter, जो कि class 8 का Chapter नंबर 6 है, इसके Exercise 6.4 के Question नंबर 8 को सॉल्व करेंगे। तो देखिए Question नंबर 8 में क्या है। A gardener has 1000 plants. He want to plant this in a such a way that the number of rows and the number of columns remain the same. तो यहाँ पे ये कह रहा है कि एक गार्डनर है और गार्डनर क्या करना चाह रहा है, वो 1000 प्लांट्स को इस तरीके से लगाना चाह रहा है कि नंबर ऑफ रोज ये हैं रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स जो हैं बराबर हों। उसके पास है 1000 प्लांट्स, लेकिन यहाँ पे उसे कुछ और प्लांट्स चाहिए। Find the minimum number of plants he need more for this. तो नंबर ऑफ कॉलम्स और नंबर ऑफ रोज को बराबर करने के लिए उसे कुछ और प्लांट्स चाहिए और हमें यही जानना है कितने प्लांट्स चाहिए। तो इसका कंडीशन पहले ये है कि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स बराबर हो। और इसके पास कितने प्लांट्स हैं, 1000 प्लांट्स। अब 1000 प्लांट्स में से इसे और कितने प्लांट चाहिए होंगे, तो make it a perfect square. तो ये जो है मतलब कि 1000 एक परफेक्ट Square नंबर नहीं है, इसको 1000 बनाने के लिए कुछ और नंबर चाहिए। चाहिए मतलब ऐड करना है। ऐड करना कैसा था, हमने Question नंबर 5 में देखा था कि ऐड करके परफेक्ट Square नंबर कैसे बनाया जा सकता है। तो सेम हम यहाँ पे भी करेंगे। 1000 का पहले हम Square रूट फाइंड आउट करेंगे। तो पहले 1000 का Square रूट फाइंड कर लेते हैं स्टूडेंट्स। पहले लगा लेते हैं बार। अब यहाँ पहला वाला का है डिजिट 10 है, तो 10 मीन्स 3 मल्टीप्लाई 3 हो जाएगा 9। अब यहाँ 1 बचा और ये डबल जीरो आ गया नीचे। अब क्या करेंगे, अब जो क्वोशेंट में 3 इसे प्लस करेंगे, 3 प्लस 3 हो गया 6। अब देखिए 62 मल्टीप्लाइज अगर मैं 2 करती हूँ तो कितना हो जाएगा 124, यानी ज़्यादा हो रहा है। तो मैं क्या करूँगी, 61 मल्टीप्लाइज 1 कर लेती हूँ। तो 61 मल्टीप्लाइज 1 मतलब 61 ही आया, और 100 में से 61 माइनस कीजिए तो ये आ जाएगा 9 एंड 3 मतलब 39 इसका रिमाइंडर है। 39 रिमाइंडर है, दैट मीन्स कि 1000 एक परफेक्ट Square नंबर नहीं है। अब इसको परफेक्ट Square बनाने के लिए क्या करना है, एडिशन में हमने क्या किया था, यहाँ पे 31 है तो हम इसके दूसरे मतलब 31 के बाद वाला नंबर इन 32 का Square चेक करेंगे। तो 32 का Square चेक कीजिए, 32 का Square कितना आएगा, 32 मल्टीप्लाइज 32, ये हो जाएगा 4, ये 6, ये 6 और ये 9, तो ये आ गया 1024। तो स्टूडेंट्स इसको, इसके पास सिर्फ 1000 प्लांट्स है, इसको कितने प्लांट्स चाहिए होंगे, 1024 प्लांट्स नीडेड है बन, इसको नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स बनाने के लिए। तो इसको और कितने प्लांट्स चाहिए, मतलब हम 1024 में से 1000 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमको 24 आंसर आ रहा है। दैट मीन्स कि गार्डनर को अगर इस गार्डन में नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स में बराबर बराबर प्लांट लगाने हैं तो इसको 1024 प्लांट्स चाहिए। तो 1000 तो इसके पास पहले से ही है, तो इसको और कितने चाहिए? इसको और 24 प्लांट्स चाहिए। तो gardener needs, gardener needs 24 plants to plant in number of rows and number of columns same. तो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम सेम रहने के लिए इसे 24 प्लांट्स और चाहिए। तो यही इसका आंसर है। स्टूडेंट्स, ये आपको समझ में आ गया। तो यही इस क्वेश्चन को इस तरीके से सॉल्व करना है। आप तब तक इसको प्रैक्टिस कीजिए, अपने कॉपी में नोट डाउन कीजिए और बी सेफ। Good bye.